माँ, मुझे जल दीजिए। देखिए कितना भक्त लोग आए हैं भाई आपका परीक्षा लेने के लिए, और वो जल दीजिए, दिखाइए इन लोगों को कि नहीं यहाँ पर अभी भी सत्यता है। हर गंगे।
इस चट्टान में एक जगह है, एक छोटी सी गुफा है, जहां पर आप तीन बार ताली अगर बजाएंगे और सच्चे मन से, सच्चे दिल से गंगा माता को बुलाएंगे तो गंगा माता जो है प्रकट होंगी।
हाँ, वो आकर के देखें, आकर के स्वयं देखें, स्वयं बुलावें, देखिए माँ गंगा आती है कि नहीं।
हाँ। हाँ। माँ गंगा आ जाती हैं।
जी हाँ, आ जाएंगे।
अच्छा, ये जो है कब से चला आ रहा है? आप कितने वर्षों से यहाँ पे हैं?
अरे हमरा तो, हम तो मान ले कि अभी चालीस वर्ष से हैं रखिए, लेकिन मेरा पूर्वजों तो पूर्व से हैं और ये चीज़ द्वापर का है।
हाँ। हाँ। तो चल के वो दिखाएंगे क्या जगह जहां पर है वो?
हाँ दिखाएंगे।
तो चलते हैं हम एक बार देखेंगे, पंडित जी जो है लेके चलेंगे, उस गुफा को दिखाएंगे, उस जगह को दिखाएंगे जहां से गंगा माता जो है वो प्रकट होती हैं। ये जो है कुछ ताली वगैरह बजाएंगे दो तीन बार, गंगे माता से आराधना करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे और उसके बाद जो है गंगा माता प्रकट होंगी। तो आइए तो चलते हैं। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं उसी गुफा और उसी चट्टान के बीच में जहां गंगे माँ का आप आराधना अगर करते हैं, तीन बार ताली बजाते हैं तो गंगा माँ जो है वो प्रकट हो जाती हैं। और प्रकट इसलिए होती हैं क्योंकि यहाँ पे एक मंदिर है, वो मंदिर पर पूजा करने के लिए। यह जो चीजें हैं ये महाभारत समय से है, इसके बारे में पूरी जो है जानकारी पंडित जी देंगे। क्या नाम है आपका?
छोटे लाल पांडे नाम है मेरा।
अच्छा, ये जो है चट्टान से घिरा हुआ है चारों तरफ से और चारों तरफ पानी का अकाल है, लेकिन फिर भी यहाँ जो है गंगे माँ का कोई आराधना अगर करता है, तीन बार ताली बजाता है तो गंगा माँ जो है प्रकट हो जाती हैं।
जी हाँ, और वो तो भाई जरासंध का लड़की का ही देन है, क्योंकि गंगा जी हाँ, क्योंकि गंगा का आवाहन यहाँ वही किया था।
हाँ। अच्छा, महाभारत काल से जुड़ा हुआ है। अच्छा।
और शंकर भगवान का भी पूजा वही करती थी, यानी धनियावती।
धन्यावती यहाँ पे आती थी वो और पूजा करती थी।
जी हाँ,
थोड़ा सा इसके बारे में और डिटेल्स बताइए दर्शकों को।
और वही जब उन पूजा करने के लिए आई तब उनको जल कहीं नहीं मिला, तो वो क्या करें, और बिना जल का शंकर का पूजा होता नहीं।
बिल्कुल।
तो वही इसी स्थान में जब व्याकुल जब हो गई तो यहीं पर बैठ कर करके वो गंगा से आह्वान किया।
हम्म। अच्छा।
और गंगा को जब आवाहन किए तो गंगा प्रकट हो गई और उसे जल, धनियावती नाम की लड़की को जल दिया और यही जल से वो पूजा कर करके स्वतः वो घर चली गई।
प्रकट हो गई। हम्म। अच्छा।
जो कि आज तक गंगा अभी भी हम लोगों को पास में है और हम लोग उसे देखते हैं, प्रसाद के रूप में जल भी पीते हैं, जो कि पंचामृत करते हैं, चरणामृत करते हैं।
हम्म।
और अगर कहीं जल नहीं मिला तो यही जल हम लोग ले जा करके शंकर भगवान पर पूजा भी करते हैं।
यानी पास में जो मंदिर है वहां वहां पे जो जल चढ़ता है यहाँ से भी आप लोग ले जाते हैं।
जी हाँ,
और पंडित जी कहीं ना कहीं आप जो है ये चुनौती दे रहे हैं जितने लोग देख रहे हैं कि इस चट्टान के बीच से है जो आप आराधना करेंगे गंगा माँ का और गंगा माँ प्रकट हो जाएंगे।
प्रकट हो जाएंगे। जी जी हाँ, जी हाँ, सत्य, सौ प्रतिशत सत्य सत्य है।
हाँ पक्का, बिल्कुल शत प्रतिशत सत्य है। अच्छा चलिए एक बार जल को है जरा प्रकट करके दिखाइए। हम भी चाहते हैं थोड़ा सा गंगा माता का है दर्शन करने के लिए, आप भी थोड़ा सा पास आ जाइए। देखिए ये पंडित जी जो है अभी आराधना करेंगे गंगे माँ का और गंगा माँ जो है प्रकट होने वाली है कि नहीं?
जी हाँ।
हाँ, हम भी चाहते हैं, बहुत दूर से आए हैं गंगे माँ, एक बार दर्शन दीजिए जरूर हमें।
<clears throat> या गंगा माँ, मुझे जल दीजिए। देखिए कितना भक्त लोग आए हैं भाई आपका परीक्षा लेने के लिए, और वो जल दीजिए, दिखाइए इन लोगों को कि नहीं यहाँ पर अभी भी सत्यता है, और सत्यता के नाम पर मेरा धनिया पहाड़ी आज भी चल रहा है, जो कि जहाँ गौरी शंकर का मूर्ति है और गौरी शंकर का पूजा होती है। तो जय हर हर गंगे। देख।
पास में आ जाइए और दिखाइए जरा। वो ये देखिए, ये जल आ गया,
जल पूरा भर गया।
ये तो पूरा शुद्ध जल लग रहा है एकदम।
जी हाँ, ये जल को आप रख भी सकते हैं और घर में पूजा कर सकते हैं, कभी कीड़ा नहीं लगेगा।
अच्छा, कभी इस जल में कीड़ा नहीं लगेगा।
जी नहीं,
जो भी मन से, तन मन धन से यहाँ पे आता है और गंगे माता का आराधना करता है, ताली बजाता है तीन बार और उसके बाद माता से कहता है कि मुझे पूजा करना है, तो यहाँ से जल प्रकट हो जाता है। हम चाहते हैं थोड़ा सा दीजिए क्योंकि लोगों को दिखाना है एक बार और से। ये देखिए, और ये जो जल है उसके बाद कहाँ चला जाता है फिर बताइएगा जरा पंडित जी।
ये तो यही गुफा में ही जल चला जाता है।
वापस चला जाता है। जब जब ये देखिए हमको नहीं मिल रहा है, आप किधर से ला रहे हैं?
जी हाँ,
ये देखिए, ये जल जो है वापस से अगर हम लोग चले जाएंगे तो ये चला जाएगा, फिर कोई आएगा, बिना मंत्र मारे हुए किसी को नहीं मिलता है, बिना बुलाए हुए।
हाँ नहीं बुलाना पड़ेगा, मंत्र का कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन बुलाना पड़ता है।
हाँ, बुलाना पड़ता है गंगे माँ को।
गंगा सच्चा मन से बुलाइए और बशर्ते शुद्ध रहिए, तब
हाँ, अच्छा, यानी कि जो शुद्धता के साथ यहाँ आएगा, सच्चे मन से गंगे माँ को बुलाएगा, तो गंगे माँ यहाँ पे प्रकट हो जाएंगे,
प्रकट हो। नहीं तो फिर आप दिन भर बुलाते रह जाइएगा, कभी नहीं आएंगे। जी नहीं,
कभी नहीं आएंगी। देखिए ये जो है सनातन धर्म को आप लोग कहते हैं ना कि भाई ये सब ऐसे वैसे है, ये सब डेंगू मलेरिया कीड़ा मकोड़ा है, क्या क्या है, गाली देते रहते हैं। तो एक बार यहाँ पे आइए, ये पंडित जी आपको मिलेंगे यहाँ पे। देखिए अभी भी है, अ, करीब सात आठ बजने वाला है रात का, फिर भी मैं ये वीडियो को शूट कर रहा हूँ। यहाँ पे ये है भक्ति है, ये पे आ, आसपास के जितने भी एरिया है अ, वो सब उतना डेवलप नहीं हो पाया है, नहीं पंडित जी?
नहीं कोई ध्यान ही नहीं दिए वैसा कि जो कि जी नहीं, कोई ध्यान नहीं दिए।
हाँ, ध्यान नहीं दे।
जो नेता लोग भी आए वो गछ के गए और दोबारा आए नहीं।
अच्छा,
जब चुनाव आती है तो नेता लोग आते हैं, नहीं चुनाव आया तो बस नेता लोग घर में।
हाँ, अच्छा, यहाँ पे बड़े बड़े लोग भी आए होंगे गंगे माता का दर्शन करने के लिए।
हाँ, बहुत बड़े लोग आए, जैसे चंदन सिंह आए, मेरे विभा देवी आए, अशोक यादव आए, राजबल्लम जी आए, कृष्णा यादव आए, कौशल यादव आए, और बाकी की तो पहले के हम लोग नाम ही नहीं जानते हैं।
हाँ, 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 अच्छा, हाँ। और ये जो पुराने कितने वर्ष पुराना ये है चट्टान और कितने टाइम से निकल रहा है यहाँ पे?
ये द्वापर युग का है।
द्वापर युग का है।
जी हाँ, द्वापर युग का है, और द्वापर युग से ये चलते आ रहा है, क्योंकि ये सब चीज़ हम लोग कर नहीं सकते, शक्ति नहीं है हम लोगों में।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और जो छेदा देखिए, गड्ढा खाना हुआ, कुआं खाना हुआ है,
बिल्कुल, एक बार जरा पास से आइए दिखाइएगा, ये जो बना हुआ है ना, ये देखिए पास से भी आप दिखाएंगे ना, सब सूखा पड़ा है।
वो।
देखिए ये सब चीज जो है जहां से भी आ रहा है, देखिए सब सूखा पड़ा है। और जैसे ही आप सच्चे दिल से बुलाएंगे गंगे माँ को, वो जरूर आएंगी। फिलहाल हम ऊपर जाएंगे, चारों तरफ भी आपको दिखाने वाले हैं किस प्रकार से चारों तरफ पानी का किल्लत है, लेकिन यहाँ आप अगर बुलाते हैं गंगे माँ को तो वो जरूर आएंगी। पंडित जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो हमें आप यहाँ पे लेकर आए, सब चीज दिखाएं, दर्शकों को भी कहीं ना कहीं सनातन धर्म जो है उन लोगों जो है मजाक बनाते थे, उनके लिए एक चुनौती है, उनके मुंह पे काला तमाचा है जो ऐसे कहते हैं। क्या पंडित जी?
हाँ, हम तो नंबर देते हैं भाई, फ़ोन नंबर देते हैं, वो फ़ोन नंबर फ़ोन कर करके आवे और देखें कि सत्यता है कि झूठता है।
हाँ बिल्कुल, आप यहाँ पे आइए और सामने से देखिए किस प्रकार से सच्चाई है यहाँ पे।